Hey guys, welcome back to the channel Super Ideas. Super Ideas पर आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, कर्नाटक के लॉकडाउन की अपडेट आ चुकी है। इक्कीस जून तक लॉकडाउन था कर्नाटक में, आगे अब इसको दो हफ्ते के लिए और यानी कि पाँच जुलाई तक इस लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। तो क्या है गाइडलाइंस, किन चीजों पर पाबंदियां मिलेंगी, किन चीजों पर अभी भी छूट बनी हुई है, तो आज की इस वीडियो में हम वो चीजें सारी देखने वाले हैं। तो ऑफिशियल गाइडलाइंस जो जो आई हैं वो सभी मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ, ताकि आप किसी भी अपडेट को मिस ना करें। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और इससे पहले अगर अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल पाए। तो कर्नाटक सरकार ने शनिवार को बेंगलोर सहित सोलह जिलों में सोमवार इक्कीस जून से लॉकडाउन प्रतिबंधों में और ढील दी है। और ये सोलह जिले कौन से हैं? ये जिले वो हैं जहां पर पॉजिटिविटी रेट पाँच परसेंट से कम है। इसमें बेंगलुरु शामिल है, उत्तर कन्नड़, बेलगाम, मांड्या, कोप्पल, चिक्काबल्लापुर, तुमकुर, कोलार, गडग, रायचूर, बागलकोट, कालाबुरागी, हावेरी, रामनगर, यादगीर और बीदर। ये वो सोलह जिले हैं जहां पर कुछ ढील दी गई है। तो कर्नाटक के इन जिलों में पाँच प्रतिशत से कम पॉजिटिविटी रेट है, इसीलिए यहाँ पर ढील दी गई है। तो अब देख लेते हैं कौन कौन से नियम हैं जिनकी घोषणा की गई है और ये सोमवार से दो हफ्ते के लिए पाँच जुलाई तक प्रभावी रहेंगे। इस ढीलों में शामिल है कि शाम पाँच बजे तक दुकानें खुल सकती हैं, होटल भी शाम पाँच बजे तक डाइन इन के लिए सुविधा है पचास परसेंट क्षमता के साथ, बिना एसी के और बिना शराब के। शराब और एसी अलाउड नहीं होगी, एसी नहीं चलाना है होटल में, शराब भी अलाउड नहीं होगी और जो सीटिंग कैपेसिटी है वो पचास परसेंट के साथ होटल शाम पाँच बजे तक खुल सकते हैं। इसके अलावा आउटडोर फिल्म शूटिंग हो सकती है, खेल खेले जा सकते हैं, लेकिन दर्शकों की अनुमति यहाँ पर नहीं होगी। बसों और मेट्रो को पचास प्रतिशत क्षमता पर संचालन की अनुमति है, तो बस और मेट्रो जो चलेंगी उसमें भी पचास प्रतिशत सीटिंग कैपेसिटी रहेगी। इसके अलावा कोई भी लॉज, रिजोर्ट, जिम, उसमें भी पचास प्रतिशत क्षमता पर ही संचालित करने की अनुमति है। सरकारी और निजी कार्यालयों को भी पचास प्रतिशत पर संचालित करने की अनुमति है। अन्य जिलों के बारे में फिर क्या रहेगा, तो पाँच से दस प्रतिशत के बीच सकारात्मकता दर वाले तेरह जिले, पूर्व में ग्यारह जून को जो जारी गाइडलाइंस थी वही रहेगी। तो जो पाँच से दस प्रतिशत के बीच में जो तेरह जिले हैं उसमें पहले वाली गाइडलाइंस ही रहेगी जो ग्यारह जून से स्टार्ट है। तो ये कौन कौन से जिले हैं? ये है हसन, उडुपी, दक्षिण कन्नड़, शिवमोगा, चामराजनगर, चिकमगलूर, बेंगलोर ग्रामीण, दावणगेरे, कोडागू, धारवाड़, बेलारी, चित्रदुर्ग और विजयपुरा। मैसूर कर्नाटक का एकमात्र जिला है जहां अभी भी दस प्रतिशत से अधिक पॉजिटिविटी दर बनी हुई है। तो मैसूर में अभी लॉकडाउन प्रतिबंधों में कोई नियम नहीं है। जहां पर पाँच प्रतिशत से कम है वहां पर कुछ ढील दी गई है और जहां पर पाँच से दस प्रतिशत है वहां पर ग्यारह जून वाली गाइडलाइंस लागू रहेंगी। तो नए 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 जो लॉकडाउन नियम है वो पाँच जुलाई तक प्रभावी होंगे। नाइट कर्फ्यू जो है, राज्यव्यापी रात्रि कर्फ्यू और जो वीकेंड कर्फ्यू है, सप्ताहांत कर्फ्यू, वो एज it is रहेंगे। तो नाइट कर्फ्यू प्रतिदिन शाम को सात बजे से सुबह पाँच बजे तक होता है और वीकेंड कर्फ्यू शुक्रवार को शाम सात बजे से सोमवार को सुबह पाँच बजे तक जारी रहेगा। तो राज्य में बस परिवहन क्षमता सीमित रहेगी, पचास प्रतिशत क्षमता के साथ बसों का आवागमन हो सकता है। तो ये सब जानकारी मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा की घोषणा के अनुसार हुई है। शैक्षणिक संस्थान, धार्मिक स्थल, शॉपिंग मॉल, थिएटर, पब, मनोरंजन पार्क, ये सब अभी खोलने की अनुमति नहीं है। और साथ ही मुख्यमंत्री ने निवासियों से अनुरोध किया है, आग्रह किया है कि कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल का पालन जारी रखें, मास्क पहने, सैनिटाइजर का यूज करें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, अपनी भी रक्षा करें और खुद को भी कोविड से बचाएं और दूसरों को भी, अपनी फैमिली की भी देखभाल करें। तो ये है दोस्तों कर्नाटक की गाइडलाइंस। जैसे ही किसी और स्टेट की भी गाइडलाइंस आएगी वो भी मैं आपको यहाँ पर अपडेट कर दूंगी, या अगर कर्नाटक में भी कोई भी चेंज होता है, क्योंकि दो हफ्ते के लिए लॉकडाउन है, पॉसिबिलिटी है कि बीच में चेंज हो सकता है पॉजिटिविटी रेट कम या ज़्यादा होने पर, तो वो अपडेट भी आपको चैनल के माध्यम से मिलती है। तो अभी भी अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन वीडियोस की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जैसे वीडियो अपलोड होगी उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर सबसे पहले मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, उनको भी गाइडलाइंस के बारे में पता चल जाए। आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.